नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे राजनैतिक दर्शन के एक महत्वपूर्ण टॉपिक न्यासिता पर, और मुख्य रूप से यह महात्मा गांधी के विचारों से प्रेरित है। सामाजिक विषमता यानी कि समाज में अर्थ का असमान वितरण, यह विषमता किसी भी समाज के लिए एक अभिशाप है, एक दुर्गुण है। बहुत कम लोगों के हाथ में राष्ट्र की बहुत अधिक संपत्ति होती है, जिससे सामाजिक विषमता और गहराती चली जाती है। भारतीय समाज में भी हम देखते हैं कि निर्धन और धनवान के बीच एक खाई है जो निरंतर गहरी और चौड़ी होती जा रही है। एक और धनवान अनाप शनाप धनराशि ऐशो आराम की वस्तुओं के लिए, आराम की वस्तुओं के लिए, आनंद की वस्तुओं के लिए खर्चे जा रहे हैं, और दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी हैं देश में जिन्हें जीवन की मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति भी नहीं हो पाती है। वो न्यूनतम कैलोरी का भोजन भी प्राप्त करने में असमर्थ हैं। एक समय के भोजन के भी उन्हें लाले पड़े रहते हैं। ऐसे में गांधी का अर्थशास्त्र अमीर और गरीब के बीच इस गहरी खाई को पाटने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। सबसे पहले हम ये देखें कि ये जो असमानता है ये उत्पन्न कैसे हो जाती है। इस असमानता की विवेचना करते हुए महात्मा गांधी कहते हैं कि ये संपूर्ण जो व्यवस्था है इसको हमें अपरिग्रह और अस्तेय से जोड़ना चाहिए।
गांधी जी के अनुसार मान लीजिए, यदि किसी वस्तु की आपको आवश्यकता है तो वो आपको रखनी पड़ेगी। किंतु कई बार हम ऐसी वस्तुओं का भी अवांछित संग्रह कर लेते हैं जिसकी हमें आवश्यकता ही नहीं होती और हम उसे इकट्ठा किए रहते हैं। तो गांधी कहते हैं कि जो चीज़ आपके लिए आवश्यक नहीं है, उसको भी आप अगर संग्रहित करते चले जाते हैं तो उसे चोरी की दृष्टि से देखा जाना चाहिए। संग्रह का जो उद्देश्य है, हम सामान्य व्यक्ति एक भय होता है कि भविष्य में हो सकता है हमें इसकी आवश्यकता पड़े। हम एक असुरक्षा की भावना में रहते हैं कि बुरा वक्त आएगा तो क्या करेंगे, फिर किससे मांगेंगे, कहाँ से लाएँगे। तो हम वस्तुओं को अनावश्यक रूप से इकट्ठा करते चले जाते हैं। गांधी के अनुसार जो लोग सत्य के मार्ग पर चलते हैं और जो प्रेम के नियम का पालन करते हैं, उन्हें कभी भी भविष्य की चिंता नहीं करनी चाहिए। हमें ईश्वर पर भरोसा रखना चाहिए, क्योंकि ईश्वर कभी भी कल के लिए किसी वस्तु का संग्रह नहीं करता। वह जितनी आवश्यकता है वर्तमान में, उससे अधिक आवश्यकता से अधिक वस्तु का उत्पादन भी नहीं करता, उनका निर्माण भी नहीं करता। अतः गांधी के अनुसार हमें ईश्वर में पूर्ण विश्वास रखते हुए इस विश्वास के साथ जीवन बिताना चाहिए कि ईश्वर हमें प्रतिदिन के लिए आवश्यक वस्तुएँ देता रहेगा। भोजन हो, पानी हो, जो भी हमें आवश्यक होगी, जीवन हमें, ईश्वर हमें वो उपलब्ध कराता रहेगा। और हमारे जीवन की जो प्रतिदिन की जो आवश्यकताएँ हैं, वो पूरी होती रहेंगी। गांधी के अनुसार इस दैवी नियम के प्रति हमारे अज्ञान व लापरवाही नहीं, इस असमानता के बीज को बो दिया है और आज ये एक बहुत बड़ा वृक्ष बन गया है। हम इस दैवीय नियम से अनजान हैं। हमें ज्ञात ही नहीं कि हम उसके भरोसे हैं, उसके संरक्षण में हैं। और हर वस्तु हम अपने पे ओढ़ लेते हैं और इससे हमें अनेकों अनेक कष्टों का सामना करना पड़ता है, अनेकों अनेक कष्टों का जन्म होता है।
बहुत से धनी लोग ऐसे होते हैं, उनके पास ऐसी ऐसी वस्तुएँ पड़ी होती हैं कि उन्हें कभी उनकी आवश्यकता ही नहीं पड़ती, उनकी पिछली सात पीढ़ियों में नहीं पड़ती, ना उनकी आगे आने वाली पीढ़ियों में पड़ने वाली है। वो वस्तुएँ उनके पास व्यर्थ ही पड़ी रहती हैं और धीरे धीरे व्यर्थ हो जाती हैं और कबाड़ हो जाती हैं। लेकिन उन्हीं वस्तुओं की कई लोगों को आवश्यकता होती है जीवन यापन के लिए। निर्धन लोगों को उन वस्तुओं की आवश्यकता होती है, लेकिन वो उनके अभाव में रहते हैं सदैव और उन अभाव में, उन कष्टों में सदैव जीवन को मर मर के जीते रहते हैं। गांधी के अनुसार यदि प्रत्येक व्यक्ति केवल अपनी जितनी आवश्यकता है उतना ही अगर संग्रह करे तो इस संसार में एक भी व्यक्ति भूखा नहीं रहेगा। समाज का, देश का प्रत्येक व्यक्ति बड़े आराम से अपना पूरा जीवन बिता सकता है, क्योंकि धनी व्यक्ति संग्रह करके भी संतोष नहीं पाते, सदैव असुरक्षा में, असंतोष में जीते रहते हैं। और जितना कोई निर्धन कष्ट पाता है, असंतोष में रहता है, धनी व्यक्ति भी उतने ही निर्धन की तरह ही असंतोष में बने रहते हैं। जितना मिले वो कम पड़ता है। एक सनक दिमाग में चढ़ जाती है, बस वस्तुएँ इकट्ठी करो, धन इकट्ठे करो, धरती, जमीन, मकान, और इस सनक में वह हर समय इकट्ठा करने में लगा रहता है। गांधी का कहना था कि धनी व्यक्ति को इसमें पहल करनी चाहिए और इस धन एकत्रित करने की सनक को परिवर्तित किया जाना चाहिए और लोगों में एक विश्वव्यापी संतोष की स्थापना की जाए। इसलिए सभी लोगों को अपने संपत्ति को एक सामान्य स्तर पर रखना चाहिए, ताकि जो लोग भूखे हैं उनको भोजन मिल सके, जिनके पास सर छुपाने को छत नहीं उन्हें घर मिल सके, वे भी शांति से दो समय का भोजन करके सो सकें अपनी छत के नीचे। यदि सभी व्यक्ति इस सेवा की भावना से कार्य करने लगे तो पूंजी का संग्रह कोई नहीं करेगा। और इस पूंजी के संग्रह से जो असमानताएं, विभिन्नताएँ उत्पन्न होती हैं वो भी समाप्त हो जाएँगी। न फिर भुखमरी रहेगी, न फिर महँगाई रहेगी।
गांधी जी ने समानता के आदर्श को स्पष्ट करते हुए कहा था कि समाज के सभी व्यक्ति सामाजिक दृष्टि से समा, समान उत्पन्न हुए हैं। यानी इस समाज के सभी व्यक्तियों को अवसर की समानता का अधिकार प्राप्त है। किंतु सभी व्यक्ति में समान क्षमताएँ नहीं होती। प्रकृति के द्वारा ही उन्हें इस प्रकार की असमानता दी गई है। समाज के सभी व्यक्ति एक ही ऊंचाई, एक ही लंबाई, रंग, बुद्धि आदि के नहीं होते। कुछ व्यक्ति अधिक धन अर्जित कर सकते हैं, उनमें ऐसी योग्यता होती है। कुछ लोगों में अधिक धन अर्जित करने की योग्यता कम होती है। तो जिन व्यक्तियों में धन अर्जित करने की योग्यता अधिक होती है, वे अधिक धन इकट्ठा कर लेते हैं, क्योंकि वह धन अर्जित करने में अधिक क्षमता और योग्यता का प्रयोग करते हैं। किंतु यदि ऐसे व्यक्ति अपनी इस योग्यता का उदारता से प्रयोग करें तो वह समाज कल्याण में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे सकते हैं। ऐसे व्यक्ति समाज में न्यासी के रूप में विद्यमान रहते हैं। अब है न्यासिता का सिद्धांत। समाज में बौद्धिक प्रतिभा वाला व्यक्ति यदि अधिक धन अर्जित करता है तो उसे अपनी बुद्धि को कुंठित करने की आवश्यकता नहीं रहती। किंतु समाज के ऐसे धनी व्यक्तियों की आय का एक बड़ा भाग राज्य की भलाई में इसी प्रकार प्रयोग किया जाना चाहिए, जैसे एक संयुक्त परिवार में सभी पुत्रों की आय का प्रयोग किया जाता है। ऐसे जो धनी व्यक्ति हैं, वो अपने धन को न्यासी के रूप में रखें। एक परिवार की तरह कि मैं अधिक कमाता हूँ तो मेरी ओर से अधिक लिया जाए, जो कम कमाता है उसकी ओर से कम लिया जाए, तो एक संतुलन बनाने का प्रयास किया जाए। गांधी कहते हैं कि न्यासिता की स्थापना केवल अनुरोध के द्वारा नहीं, अपितु सहयोग के द्वारा करना चाहते हैं। वो लोगों में सहयोग उत्पन्न करना चाहते हैं। कोई भी व्यक्ति धन का अत्यधिक संचय व्यक्तियों के स्वेच्छापूर्ण या मजबूरीवश किए गए सहयोग के बिना नहीं किया जा सकता। गांधी इन पूंजीपतियों को न्यासी बनने का आग्रह कर रहे हैं कि आप आएँ और आगे बढ़ें। इस बात को एक उदाहरण से समझाते हैं। वो कहते हैं कि यदि किसी व्यक्ति के पास सौ रुपये हैं तो उसको पचास रुपये अपने पास रखने का अधिकार है और शेष जो पचास रुपये हैं उसे उन श्रमिकों को देने का कहा जाएगा जिनका शोषण करके उसने ये धन अर्जित किया है। किंतु यदि किसी के पास एक करोड़ रुपए आए तो उसे अपने धन का केवल एक प्रतिशत हिस्सा अपने रख, पास रखने को कहा जाएगा और बाकी धन समाज के हित में अर्पित करने को कहा जाए।
गांधी ने आर्थिक विकेंद्रीकरण की दृष्टि को समान वितरण की व्यवस्था पर विचार किया है। सब व्यक्तियों की मूलभूत आवश्यकताओं की पूरी आवश्यक रूप से होनी ही चाहिए और आवश्यकता से अधिक किसी के पास धन नहीं रहना चाहिए। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति की जो भूख है वो थोड़ी कम है, वो ढाई सौ ग्राम आटे में ही अपना पेट भर सकता है और किसी दूसरे का पेट इससे अधिक आटे से भर सकता है तो गांधी जी कहते हैं कि दोनों व्यक्तियों की आवश्यकताएँ पूरी होनी चाहिए। पर इसके लिए समाज की संरचना में थोड़ा परिवर्तन आवश्यक है और यह परिवर्तन अहिंसा के द्वारा लाया जा सकता है। बस इसके लिए समाज के सभी व्यक्तियों को अपनी आवश्यकताओं को थोड़ा कम करना पड़ेगा। उसे बेईमानी से धन कमाने के प्रयास छोड़ने होंगे, उसे भविष्य की चिंता छोड़नी होगी और उसे अपने जीवन के क्षेत्र में नियंत्रण लाना होगा। जब समाज में व्यक्ति अपने जीवन के इस आदर्श को उतार ले, तभी उसके द्वारा अपने मित्रों और पड़ोसियों को इस आदर्श का उपदेश देना चाहिए। पहले स्वयं करे, फिर लोगों को बताए, फिर लोगों को कहे। समान वितरण की इस धारणा पर ही संपूर्ण न्यासिता का सिद्धांत निर्भर करता है। धनी व्यक्तियों को अपने पड़ोसियों से अधिक धन अपने पास नहीं रखना चाहिए। उसे अतिरिक्त धन को न्यासी के रूप में समाज के हित में काम लेना चाहिए। अब हम बात करते हैं गांधी की न्यासिता की जो संरचना है उस पर। महात्मा गांधी ने न्यासिता के अपने सिद्धांत का एक प्रारूप बनाया था। हम अब कुछ बिंदुओं से उस प्रारूप को समझने का प्रयास करते हैं कि न्यासिता में क्या-क्या होना चाहिए। सबसे पहले समतावादी व्यवस्था। न्यासिता समाज की वर्तमान पूंजीवादी व्यवस्था को समतावादी व्यवस्था में बदलने का प्रयास करती है। ये पूंजीवाद का समर्थन नहीं करती, अपितु उस व्यवस्था को सुधरने का अवसर देती है। यह उस विश्वास पर आधारित है कि मानवीय स्वभाव में परिवर्तन किया जा सकता है। फिर है व्यक्तिगत स्वामित्व की सीमा। इसमें व्यक्तिगत स्वामित्व के अधिकारों को केवल समाज द्वारा अपने कल्याण में दी गई अनुमति के अतिरिक्त स्वीकार नहीं करते। स्वामित्व उपयोग। न्यासिता की व्यवस्था पूंजी के स्वामित्व तथा उसके उपयोग के नियमों को अलग-अलग नहीं करती, बल्कि एक दूसरे से जुड़ा हुआ मानती है।
फिर है पूंजी का नियंत्रित उपयोग। कोई भी अपनी स्वार्थ सिद्धि हेतु संपत्ति के उपयोग के लिए स्वतंत्र नहीं हो। राज्य द्वारा संचालित न्यासिता की व्यवस्था में व्यक्ति अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए समाज कल्याण को किनारे करके संपत्ति का मनमाना उपयोग करने के लिए स्वतंत्र नहीं होगा। पांचवा, आय की सीमा। जिस प्रकार न्यूनतम पारिश्रमिक निर्धारित किए जाते हैं सरकार के द्वारा, उसी प्रकार समाज में व्यक्ति की अधिकतम आय की सीमा भी निश्चित की जानी चाहिए। ऐसी न्यूनतम व अधिकतम आय का अंतर विवेक संगत, समतापरक एवं समय के अनुकूल परिवर्तित भी होते रहने चाहिए। छठा है सामाजिक आवश्यकता अनुसार उत्पादन। गांधीवादी आर्थिक व्यवस्था के अंतर्गत उत्पादन की प्रगति सामाजिक आवश्यकता के अनुसार निर्धारित की जाएगी, न कि व्यक्तिगत इच्छा या लोगों के द्वारा। सार रूप में हम कह सकते हैं कि गांधी समाज में व्याप्त आर्थिक विषमताओं को मिटाना चाहते थे। व्यक्तिगत संपत्ति का वो अंत चाहते थे, लेकिन व्यक्ति को अपनी संपत्ति से वंचित करने के लिए वे मार्क्सवादी क्रांति के पक्ष में नहीं थे। सत्य और अहिंसा द्वारा हृदय परिवर्तन उनका प्रमुख अस्त्र था। आर्थिक विषमता को दूर करने के लिए गांधी ने न्यासिता का सिद्धांत प्रस्तुत किया। उन्होंने कहा था कि जिस व्यक्ति ने संपत्ति का संचय किया है, वह स्वयं को उस संपत्ति का स्वामी न समझकर उसका संरक्षक समझे। संपत्ति उसके पास रहे, वह अपनी व्यक्तिगत आवश्यकताओं के लिए उसमें से उचित खर्च करे तथा शेष संपत्ति को समाज की धरोहर समझे, जिसका उपयोग आवश्यकता पड़ने पर समाज कल्याण के लिए किया जाए। न्यासिता का यह सिद्धांत यहीं समाप्त होता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।